Hello friends, my name is RAHULSINGH, again you are with me in the new video. दोस्तों देखिए, हरदीप जी डेली एक मैसेज करते हैं जिसमें देखिए कल का जो स्टेटस है वो ये है कि डिपार्चर, सबसे पहले हम डोमेस्टिक की बात कर रहे हैं यहाँ पे। देखिए डिपार्चर हुए हैं 697, अराइवल्स हैं 699, तो टोटल पैंसठ हज़ार तीन सौ उनतालीस और पैंसठ हज़ार पाँच सौ चौरानवे पैसेंजर मूव हुए हैं, जो कि एक अगर इंडिया के अंदर देखा जाए तो एक बहुत अच्छी बात है। और डोमेस्टिक ऑपरेशंस में जो एयर इंडिया कर रही है विद प्राइवेट एयरलाइंस, वो एक अच्छा काम कर रही है। लेकिन देखिए अब चलते हैं हम थोड़ा सा इसी के अपोजिट International Flights पे, ठीक है। देखिए दोस्तों, International Flights अगर आप देखें तो कहाँ पैंसठ हज़ार और पैंसठ हज़ार पाँच सौ समथिंग थे वहाँ पर, देखिए यहाँ पर 3,474 इंडियंस केवल मूव हुए हैं, ठीक है। तो देखिए हमारी ये रिक्वेस्ट है हरदीप सर से कि देखिए जो 3,474 है सर, जैसे आप डोमेस्टिक में कर रहे हैं उस तरह से इसमें भी थोड़ा सा बढ़ाने की कोशिश कीजिए, क्योंकि जो टोटल डेस्टिनेशंस हैं वर्ल्ड वाइड वो 51 के आसपास जो डेस्टिनेशंस हैं जो आपने ही जो लिस्ट है एयर इंडिया की उसमें डाली हुई है, तो उसके हिसाब से देखिए अगर 51 डेस्टिनेशन से अगर आप एक एक फ़्लाइट भी चलाते हैं तो उसके हिसाब से 51 फ़्लाइट्स होती हैं। लेकिन देखिए जो ये कल का जो डेटा है उसमें ये 51 फ़्लाइट्स तो नहीं है टोटल, तो यानी कि आप केवल 10 या 15 फ़्लाइट पर डे चला रहे हैं, ठीक है, या 20 के आसपास। तो जितनी ये देखिए 3 4 5 6 7 8 9 10, तो समथिंग ये 18-19 के आसपास फ़्लाइट्स हैं इस वक्त, ठीक है। तो दोस्तों इसमें से एक एग्जांपल लेते हैं, 227 फ्रॉम एम्स्टर्डम टू दिल्ली, यानी कि 227 आदमी एम्स्टर्डम से कल दिल्ली आए हैं, ठीक है। तो देखिए दोस्तों इसमें ये पता करने की कोशिश करते हैं कि कोरोना से पहले की सिचुएशन क्या थी और कोरोना होने के बाद क्या सिचुएशन हुई है, और किस तरह से जो फैक्टर्स हैं वो इतनी जो एक फ़्लाइट चल रही है उसके रीज़न क्या है, ठीक है, कि केवल एक ही फ़्लाइट चल रही है, बहुत सारी फ़्लाइट चल सकती थी। तो इसमें हो सकता है कि कुछ पॉजिटिव चीज़ें हैं, कुछ नेगेटिव चीज़ें हैं, तो हम डेटा बेसिस पे बात करते हैं और एक बार चेक करते हैं कि पहले क्या होता था, ठीक है। देखिए दोस्तों मैंने ये डाला यहाँ पे Amsterdam to Delhi, Delhi how many flights, देखिए यहाँ पे, तो लाइव गूगल है, ठीक है। देखिए ये साइट है, ये भी International Flights के लिए खुलती है, ठीक है। तो ए एम एस मतलब एम्स्टर्डम, ये है लाइव। देखिए ये यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन आती है, यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, तो इसमें देखिए how many flights are there from A M S to Delhi per day. तो दोस्तों देखिए ये इन्फॉर्मेशन देखिए, how many flights are there from A M S to Delhi per day with 22 different airlines operating flights between Amsterdam to Delhi. There are on average 1705 flights per month. This equates to about 406 flights per week and 58 flights per day. मतलब एक दिन में 58 flights वहाँ पे नॉर्मली ट्रैवल करती थी एम्स्टर्डम टू दिल्ली। दोस्तों देखिए आप यहाँ पे क्लियर देख सकते हैं कि एम्स्टर्डम से दिल्ली टोटल 22 एयरलाइन से फ़्लाइट चलती थी, टोटल 58 फ़्लाइट्स यहाँ पे पर डे चल सकती है, यानी कि 1705 फ़्लाइट्स पर मंथ, ठीक है। लेकिन जो हमारी जो एयर इंडिया है वो केवल एक फ़्लाइट पर डे चला रही है। हो सकता है कि ऐसा हो कि शायद बहुत ज़्यादा जो फ़्लाइट्स जो एयरलाइंस हैं, ठीक है ना, उनकी सेवाएं अभी बंद हो, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि केवल एक ही फ़्लाइट चल रही हो, वो भी इंडिया की। तो इससे ये पता चलता है कि जहाँ पर इतने सारे लोग आ सकते थे इंडिया, तो इतने सारे लोग शायद वो कोरोना की रिस्ट्रिक्शंस हों या फिर उन गवर्नमेंट्स जो कि वहाँ जो कंट्री चला रही हैं, ठीक है, वहाँ पर जो रिस्ट्रिक्शंस हों, तो उसकी वजह से केवल एक फ़्लाइट अभी गवर्नमेंट चला रही है, जिसकी वजह से देखिए उस चीज़ का जो नेगेटिव इफ़ेक्ट होता है कि केवल एक ही फ़्लाइट आएगी तो उसकी कॉस्ट कितनी ज़्यादा होगी, ठीक है ना, कॉस्ट ज़्यादा होगी, टिकट्स प्राइस ज़्यादा होंगे। तो देखिए हमारी सर, सरकार से यही विनती है, यही रिक्वेस्ट है कि कोशिश करिए प्लीज़ पाँच से छः या दस फ़्लाइट चलाने की। तो देखिए पंद्रह दिन के अंदर ही सारी दुनिया से सारी दुनिया से लोग अपने घर में बैठे होंगे पंद्रह दिन बाद, क्योंकि देखिए ये तो डेटा है केवल एक एम्स्टर्डम टू दिल्ली का, ठीक है ना। तो शायद ये बहुत सारी चीज़ों पर भी लागू होगा, क्योंकि अगर आपने पहला जो मैंने दिखाया था उसमें इस सारी डेस्टिनेशन से केवल एक ही एक फ़्लाइट है। तो अगर भारत सरकार कोशिश करे और वो एक डेस्टिनेशन से पाँच या छः या दस फ़्लाइट के आसपास चलाए, सभी नहीं तो कुछ कुछ जो डेस्टिनेशन है फिफ्टी वन में से एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट तो कम से कम पाँच या छः या दस फ़्लाइट चलाए, तो वो पंद्रह दिन के अंदर सारे लोग हमारे वापस आ सकते हैं। और देखिए जिस तरह से जो डोमेस्टिक में जैसे पैंसठ हज़ार सत्तर हज़ार का डेटा है ना, इसी तरह से यहाँ पर भी International Flights में भी तीन हज़ार की जगह शायद हो सक सकता है कि शायद ये जो डेटा है पच्चीस हज़ार से तीस हज़ार के बीच में पहुँच जाए, जो कि एक बेनिफिट होगा। जो बाहर लोग रह रहे हैं वो बहुत परेशान हैं, अंदर नहीं आ पा रहे या फैमिली को नहीं बुला पा रहे, तो इसकी वजह से बहुत ज़्यादा परेशानियाँ चल रही हैं। एक एक फ़्लाइट पर डे से तो आ, सर हमारा नंबर ही नहीं आ पाएगा, क्योंकि एक लाख दो लाख या कई लाख लोग देश विदेश में कहीं ना कहीं फंसे हुए हैं, ठीक है ना। तो जो रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं उसमें नंबर ही नहीं आ पाएगा किसी भी हालत में। तो ये हमारी रिक्वेस्ट है, नंबर ऑफ़ फ़्लाइट बढ़ा दीजिए। तो दोस्तों अगर आपको इस वीडियो से जानकारी मिली हो कि किस तरह से केवल एक फ़्लाइट चल रही है अगेंस्ट ऑफ 58 फ़्लाइट्स, चाहे वो कोरोना की वजह से हो, चाहे वो एयर इंडिया का कुछ अपनी बात हो, ठीक है, तो लेकिन इसकी वजह से जो कॉस्ट है वो बढ़ रही है और हम आ, सरकार से रिक्वेस्ट भी कर रहे हैं कि वो चला दें। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ दोस्त सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, मैं बार बार बोल रहा हूँ। Thank you very much.